Hello everyone, सभी को नमस्कार, मैं अवजिश दिक्षित, आप सभी का इस YouTube चैनल पर स्वागत करता हूँ तो इस session में आपके लिए कुछ दमाके हैं, इसका मतलब यह है कि आपके लिए कुछ important announcements हैं वो announcements आपके लिए सही में important हैं, तो एक बार session को अपने हिसाब से किसी भी speed पर देख लेना तो इन points पर हम बात करें, तो सबसे पहला point है कि controversy खतम हो गई है बहुत अच्छा है ना, कि जब चाहे controversy start हो जाए, जब चाहे वो end हो जाए तो ऐसी controversy मैंने आपको पहले भी कहा है कि आती रहेंगी और तेजी से आएंगी the important part is कि आपको उस पर कम ध्यान देना है, अब ध्यान नहीं दे तो वो तो best है लेकिन ध्यान चले ही जाएगा और मैं शमा चाहूंगा कि मैंने जो भी अपने viewpoints थे वो आपके सामने जो है एकदम निस्पक्ष रूप से रख दिये कि नहीं यार उसमें AIR1 की उतनी गलती नहीं है, मुझे जो है थोड़ा सा उसी को course देना चाहिए था बट काफी से से कह रहेते हैं कि सर आपको जो है पैसा मिला होगा किस की तरफ से मुझे AIR1 पैसा दे देगा सर 15 लाग है आप ले लो यह सोचा भी नहीं कि भाई मैं मेरे को उसका पक्ष रख के क्या फायदा मैंनो कुछ points कहते लेकिन मेरी इस student से खुद बात हुई थी उसने कहता सर मेरा interview उसके बाद जो है कुछ लोग मेरे घर पर आए अब आप इसे ऐसे समझो है आपका एक भाई होता यह है वो चाहें UPSC में और UPSC में भी आप देखो एक ही आपको टॉपर के दस जगे फोटो दिखते हैं तो मैंने यही कहा कि अर उसको ज़्यादा खीचने के आवशकता नहीं थी तो आपका भाई जो है मानलो IAT में वो फर्स ट्रेंक आ गया उसके पास फिर कुछ लोग आ जाते हैं भी हम आपको कुछ गिफ्ट देना चाहते हैं या आप हमारे पास आईए फिर बात कैसे भी कहीं तक पहुंची तो उसने वो गिफ्ट ले लिए वो गलत है आप देखिए मतलब क्या उससे ज़्यादा गलत चीज़े नहीं हो रही है कि ड्रीम 11 है उसमें दोनी उसको प्रमोट करने जिसको हम सब बहुत मानते हैं और उन गेम्स के थुरू कितने ही यूथ बरबाद हो जा रहे हैं कितने ही सुसाइड कर ले रहे हैं कितने स्पोर्ट्समेन यह भी कह दे रहे हैं यह मैं खाता हूं तुम भी यह खाओ कोई भी गलती वलती नहीं है बस यह उस बात को समझना है कि पता है इमांदर वही है जिसे बहिमान बनने का मौका नहीं मिला काफी स्टुरेंट्ट जब सिलेक्ट हो जाते हैं कुछ मेरे से भी पूछते हैं कि सर कौन सी पोस्ट ली जाए किसमें उपर नीचे का हो सकता है तर यह सब पूछना गलत नहीं है जो खुद क्लियरली पूछना फिर मैं समझाता हूं कि उस पर जादा फोकस नहीं करना आप आपको अपनी स्टेट पर फोकस करना क्या है मैंने आपको कई बार नहीं बता है फिर हावई शादी हो जाएगी तो हम इतना पैसा लेंगे वो सब करना बहुत सही है तो बस यह यह चीज है ठीक है कोई फस गया फस गया बाकि उस चीज को छोड़ो और आगे बढ़ो यह ठीक यह जिसकी गलती थी अब बना दी जिसने कर दिया लेकिन सीधे फैसला हमें नहीं सुनाना चाहिए किसी भी चीज पर जिसके बारे में हमें दूसरा पक्ष का ज्यान नहीं हो नेक्स्ट इस टॉपर्स माइंडसेट टॉपर्स माइंडसेट क्या है मैंने आपको काफी टाइम से बताया था कि लगबग एक महीने से समय हो गया कि मैं किसी चीज पर काम कर रहा हूं है ना कि एक एक ऐसी वीडियो बनाई जाए एक एसी स्ट्रेटरिजी आप यह मान गाइड कर रहे होगी कि आपको क्या करना चाहि नहीं करना चाहिए फ्री है या पेड है तो डेफिनेटली यह पेड है पेड रखने के कारण है आप भले ना दस लोग मिलके आपस में शेर कर ले ना देख ले ना उससे कोई फरक नहीं है बट वही इशू हो जाता जो यह भ लेकिन इसको पेड रखा गया आप भले आपस में शेयर करना उसका कारण फिर मैं वही बता रहा हूं यही था कि फाल तुमें फिर मैं नेगिटिव क्यों सहूं वही मैं किताब भी ला सकता था सौ डेड़ सो दो सो रुपय की तो यह पेड है बट यह वर्थिट है यह नहीं है उसके लिए भी मेरे पास कोई रिव्यूज नहीं है लेकिन बहुत जल्दी उसके वीडियो रिव्यूज होंग जिसमें यह सारी वीडियोज होंगी सिर्फ इतना ही नहीं है उसके बाद जो है आपको जूम सेशन का भी लिंक मिलेगा जो आगे जिसमें मैं और आप जुड रहे होंगे कोई बातें अगर इतनी सारी बातों में भी रह जाती है तो वो भी हम आपस में इंटरेक्ट करेंग उसके बाद मेरे को जो चीज आपसे प्राप्त हो रही होगी वो रिटन रिव्यूज नहीं क्योंकि रिटन रिव्यूज था आपने देखा खरीदे जा सकते हैं कुछ भी हम टाइप करवा सकते हैं लेकिन वो वीडियो रिव्यूज होईंगे यह बहुत यह कहलो सालों का अ हमारे पास रिव्यूज अविलेबल हो जाएंगे उसके बाद प्राइस 99 रखा जाएगा फॉर कुछ लंबा टाहिं तक है सानी है कि फिर अरे देखो हम जो है लॉस ओफर नाउंस करें 49 फिर से कर दिया नहीं होगा मैंने जो कहा है उस टाइप की चीज़ें करीब हैं पास् को इतने डीटेल में समझाए तो विश्वास है जहां तक है कि रिफंड के लिए कोई आगे नहीं आ रहा होगा अगर फिर भी आता है तो वी आर रेडी टू गो विद अब आते हैं CGL 2023 की स्ट्रेजी पर बिल्कुई शॉर्ट रखेंगे तूदा पॉइंट रखेंगे दो है कि स्ट्ट्वेंड्स अभी हमारे पास होंगे कौन कौन से एक होंगे रिपीटर्स एक होंगे फ्रेश्र्स रिपीटर्स हो जिननीं CGL 22 का प्री ये मेंस दिया होगा उनके लिए बात की जाए तो सीधी बात लो कपास आप मौक्टेस लगा और मौक्टेस भी कौन से previous year papers ठीक है, आपके कुछ जो points होएंगे जो कुछ जो chapters हैं जो आपके week हैं आप उनको भले कहीं से पढ़ सकते हो चाहे वो आपका पुराना paid course था या आप अभी देखना चाहते हो इनने यार मेरा trigonometry week है English में आपके PQRS week चल रहे हैं उन पे सिर्फ काम करिए कोई paid course वेगरा लेने की आवश्चकता नहीं है आगे जो बच्चे freshers हैं जो first time एक्जाम दे रहे हैं I hope आप पिछले एक दो महीने से तैयारी कर रहे थे and you are not waiting for the notification अगर ऐसे notification का wait नहीं कर रहे थे I hope आपने कोई recorded batch ले लियोगा focus करें recorded batch पे क्यों क्योंकि आप उसे अपनी speed के हिसाब से देख सकते हैं जैसे आप इस वीडियो को देख पा रहें तो आप 6 महीने के syllabus को 3 महीने में खतम कर सकते हैं और दूसरी बात अभी लग रहा है हमें कि 3 महीने फिर वही बात 3 महीने को 6 महीने आप बना सकते हो अगर आप 4 घंटे रोज पढ़ रहे हो तो उसकी जगे 8 घंटे पढ़ने लग जाओ वो केवल एक vision का ही फरक है ठीक है किसी के लिए वो 3 महीने किसी के लिए वो 6 महीने भी हो सकते हैं अगर आप अपने time को double कर दें live classes वाला अगर कोई batch ले लिया है तो it's okay but the important part is कि self efforts अभी भी मारने बहुत important है कि केवल उस routine को follow नहीं करना जो उस live class में हो रहा है भले आप उसे बाद में recorded देख लो लेकिन अपने इसाब से सोचो कि यार कौन से chapters मुझे पहले cover करने है जिनका weighted जाद है मैंने आपको पहले भी बता है blueprint बनाया करिए वो आपको यहाँ पर help कर रहा होगा third point is की time waste जितना कम कर सकें उसको जितना zero के पास ले आए उतना अच्छा है YouTube पे Facebook पे Instagram पे यहाँ वहाँ फाल तू जितना भी time waste हो रहा है उसको zero कर देंगे जिरो के करीब ले आएंगे तो उस time का फ्यूटिलाइस कर पाएंगे पढ़ाई में यह समय फिर नहीं आने वाला बहुत जल्दी सीजल 22 के बाद 23 वाल अटेम्ट आ गया ऐसा पता नहीं 24 अब कब आएगा नहीं आएगा जो भी है वो future है तो जो present है उसको पकड़िए और less focus करिए gk पर अब कहीं कहेंगे sir remains में भी gk तो आप कम focus करने को क्यों कह रहे हो इसका पहला point है कि pre जो है qualifying है second point यह है कि आर gk की न कोई starting और end point नहीं है यह endless है third point यह है कि यह अगर आपको gk पर focus करना है तो कम time में ज्यादा करें कैसे करें भाई तो आप इसके लिए जो है अगर current affairs की बात करें तो weekly या monthly देखिए daily देखने की आवशक्ता नहीं है पहली बात और static वाला जो part है वो previous year से करिए और lucent को रटा मारिए that is all बहुत ज़ादा यहाँ भटकने की आवशक्ता नहीं है अगर हम कम भी पढ़ेंगे अगर हम बिल्कुल कम भी पढ़ेंगे तो यार 50 में से 15 नमबर ले आएंगे ज़ादा पढ़ेंगे तो 30 लाएंगे बहुत ज़ादा अच्छे से पढ़ेंगे लेकिन 30 जब लाएंगे तो हमारा English, Maths और Reasoning कहीं न कहीं compromise हो रहा होगा target यह क्यों ना बना लिया जाए कि इन तीनों में 500 में से कम से कम 130 ले आया जाए अभी इस बार cut off 113, 114 गई थी तो अगर क्योंकि vacancies I hope this point is very much clear कि मैंने यहाँ पर क्यों लिखा है कि जी के पर आप थोड़ा कम focus करिए क्योंकि यह endless चीज है last आपके लिए कईयों के लिए बहुत important है that is कि जो भी हमारा course app पर free of cost available था sorry, जो भी course हमारा app पर available था अब उसे free of cost हम YouTube पर available करवा रहे होंगे अभी भी वो उतना ही वर्थिट है ठीक है क्योंकि आप अगर mains का भी अभी का paper उठा के देख लोगे तो एक सवाल आपको ऐसा नहीं मिलने वाला जो उसमें से नहों तो free में हम क्यों available करा रहे हैं उसकी फटाक से कुछ reasons देख लेते हैं जो अपनी app थी जो स्वेंट यूज कर रहे थे उन्हें पता हो कि काफी सारे server issue आ रहे थे live class का feature उस पर नहीं हो पा रहा था मैं अकेला ही उसको manage कर रहा था तो मेरे को manage करने में समस्या आ रही थी developer से बहुत बात करनी लेकिन बात नहीं बन पा रही थी ठीक है उसके बाद zoom जैसा है मैं एक interface चाहा रहा था कि हम आपस में बातचीत कर पाया वो भी नहीं हो पाया और not able to update the course मैं course को update नहीं कर पा रहा था क्योंकि मैं कहीं और भी पढ़ा रहा था यहां भी पढ़ा रहा था तो course update नहीं हो रहा था update का मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि फॉर्मला बदल जाएगा बट दौनली थिंग वास कि कुछ चीजें जो हैं पहले wide board पर shoot हुई थी उनको digital board पर shoot करना था और कुछ latest सवाल डालने थे concept मैं अभी भी कह रहा हूँ उसमें सारे के सारे हैं जो भी अभी recent exams में पूछे जा रहे थे और उसके बाद last point कि सर उन बच्चों का क्या जिनने last एक दो अफते में खास कर जो admissions हुए थे वो अभी notification के आने के बाद हुए थे तो वो जो भी 1500 से 200 admissions हुए है वो सारे ही refund कर दिये जाएंगे चार से पाँच working days का समय मेरे को दे देना आपको ये refund मिल जाएगा और बताईए ठीक है पूरा refund मिल जाएगा और कुछ नहीं no questions asked वाली बात कि भाई जो भी है अगर मैंने यहां पर उसे free of cost कर रहा हूँ तो वो refund आपको मिलना चाहिए ये सारे अभी YouTube पर आने में भी थोड़ा सा time लगेगा एक बार जैसे ही upload हो जाता है मैं आपको जो है इसके बारे में भी एक update दे दूँगा I hope आपके लिए कुछ यहां पर धमा के useful रहे होंगे